हमारी आज की रेसिपी है स्पेशल व्रत की थाली। व्रत में खाई जाने वाली सब्जियों और सामग्री के साथ आप इसे बड़ी आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो आइए थाली बनाना शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो करें। थाली में सभी चीज़ों को बनाने के लिए सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कुछ बेसिक चीज़ों के साथ। आधा कप हम साबूदाना लेंगे, उसे 4 से 5 बार अच्छी तरह से धो लेंगे और उसे 4 से 5 घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। आधा कप कच्ची मूंगफली को ड्राई रोस्ट करके रख लेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। आधा कप हमने सामक चावल लिए हैं जो व्रत में खाते हैं। इसे अच्छे से 2 से 3 बार पानी से धो लेंगे और उसे बाद में 1 कप पानी में हम भिगो के रखेंगे। जब तक हम बाकी तैयारी करेंगे चावल भीगे रहेंगे। ऐसा करने से चावल बहुत ही खिले खिले बनते हैं। शाही पनीर से शुरुआत करते हैं। कढ़ाई में डालेंगे 2 बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें डालेंगे हरी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें जाएंगे टमाटर, छोटा कटा अदरक, 10 से 12 काजू के टुकड़े, हरी मिर्च। सभी चीज़ों को अच्छे से भूनना है हमें। इसे ढककर धीमी आंच पर पकने देंगे। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, इन्हें ठंडा कर लेंगे। ठंडा करके अब हम इन्हें मिक्सी में पीसेंगे। पीसते हुए हम इसमें मिलाएंगे 2-3 खड़ी लाल मिर्च। इससे बहुत ही अच्छा स्वाद भी आता है और कलर भी बहुत अच्छा आता है। बहुत ही बढ़िया पेस्ट बन के तैयार हो गया है। कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें डालेंगे 2 चम्मच तेल, घर का बना हुआ मक्खन। अब इसमें जाएगा तेज़पत्ता, लौंग, हल्का सा इन्हें भून लेंगे। अब जो हमने मसाला तैयार करके रखा था वो इसमें पलट देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मसाला पहले से ही पका हुआ है तो इसे ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें जाएगा धनिया पाउडर, भुने जीरे का पाउडर और कुटी हुई लाल मिर्च। सभी को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे ठंडा दूध। इसी से हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। आंच को स्लो ही रखेंगे, हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे सेंधा नमक जो हम व्रत में खाते हैं। 2 से 3 मिनट तक धीमी आंच पर इसे पकने देंगे। अब इसमें जाएगी कसूरी मेथी।
और मलाई। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और शाही पनीर की ग्रेवी भी एकदम गाढ़ी बनेगी। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार पनीर के पीसेस को कट करके ग्रेवी में डाल सकते हैं। 2 से 3 मिनट इसे हम पनीर के साथ और पकाएंगे ताकि मसालों का सारा फ्लेवर पनीर में आ जाए। शाही पनीर बिल्कुल रेडी है। इसे कटोरी में निकाल लेते हैं। चलिए अब आलू की सब्ज़ी बनाते हैं। तीखी और बढ़िया आलू की सब्ज़ी के लिए हमें चाहिए हैं उबले हुए आलू। इन्हें हाथों से थोड़ा थोड़ा सा मैश कर लेंगे, बिल्कुल चूरा नहीं करना है। कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे देसी घी। घी गर्म हो गया है। अब इसमें जाएगा ज़ीरा, चटकने देंगे, हरी मिर्च, धनिया पाउडर, इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। अदरक कसा हुआ, अदरक से आलूओं में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें जाएगा 2 चम्मच कुट्टू का आटा। अगर आपके पास सिंघाड़े का आटा है तो आप वो भी डाल सकते हैं। आटे को हमें अच्छे से धीमी आंच पर भूनना है। 1 से 2 मिनट में ये भून जाता है। अब हम इसमें डालेंगे मैश किए जो हमने आलू रखे थे, मसाले में उसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें पानी मिलाएंगे। 1 से 2 कप इसमें हम पानी डालेंगे। अच्छे से इसे मिला देंगे और इसे उबाल आने देंगे। अब इसमें मिलाएंगे सेंधा नमक आपके स्वाद के अनुसार, काली मिर्च का पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च, इन्हें भी अच्छे से मिला लेंगे। 2 से 3 मिनट तक सब्जी को उबलने देंगे। सब्जी अच्छे से उबल रही है, एक बार इसे चला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और कसूरी मेथी। इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से चला देंगे। 1 से 2 मिनट और पकाएंगे। सब्जी अच्छे से पक गई है, गैस को कर देंगे बंद। अब इसमें डालेंगे 1 नींबू का रस। अगर आप अमचूर खाते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। सब्जी बिल्कुल तैयार है। इसे 2 से 3 मिनट तक ढककर रखेंगे ताकि सभी मसालों का फ्लेवर आलू में आ जाए और फिर इसे हम परोसेंगे। साबूदाना की टिक्की बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। इसमें अब हम मिलाएंगे साबूदाना जो हमने भिगो के रखा था, उसे अच्छे से छान के इसमें डालेंगे कसा हुआ अदरक, हरी मिर्च और जो मूंगफली हमने पहले भूनी थी उसे कूट कर इसमें हम मिलाएंगे। लाल मिर्च का पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, सेंधा नमक आपके स्वाद के अनुसार, हरा धनिया और कुट्टू का आटा या सिंघाड़े का आटा। इससे बहुत ही अच्छी बाइंडिंग आती है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। हथेलियों पर तेल लगाकर हम इसे टिक्की की शेप देंगे। जिस भी शेप में आप बनाना चाहते हैं। सभी टिक्कियों को हम तैयार करके रख लेंगे।
इस तरह से सभी टिक्कियों को तैयार कर लेंगे। फ्राइंग पैन में हम ऑयल डालेंगे। हम इसे शैलो फ्राई कर रहे हैं। आप चाहें तो टिक्कियों को डीप फ्राई भी कर सकते हैं। सभी टिक्कियों को हम पैन में डालेंगे। हमें दोनों तरफ से इन्हें अच्छे से सेकना है। धीमी आंच पर हम इन्हें सेकेंगे ताकि ये अच्छे से कुरकुरी हो जाए। एक साइड से टिक्की फ्राई हो जाए तो उसे हम पलट लेंगे। दूसरी तरफ से भी हमें इसे धीमी आंच पर ही सेकना है अच्छे से। टिक्कियाँ अच्छे से तैयार हो गई हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। एकदम कुरकुरी टिक्की बनी है, ऊपर से एकदम करारी। चलिए अब सामा के चावल का पुलाव तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई में डालेंगे देसी घी। अब हम इसमें थोड़ी सी मूंगफली फ्राई करेंगे। अच्छे से हम इसे भून लेंगे। भून कर हम इसे अलग निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में दोबारा से हम 1 चम्मच देसी घी और डालेंगे। जीरा चटकने देंगे, हरी मिर्च, काली मिर्च। अब इसमें जाएंगे सामा के चावल जो हमने पहले भिगो के रखे थे, उनका पानी अलग कर लेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। आंच को धीमा रखेंगे। अब जो हमने इसे 1 कप पानी में भिगोया था वो पूरा हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से इन्हें चला लेंगे। हमें इसे आंच तेज करके एक उबाल देना है। सेंधा नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। जैसे ही चावलों में उबाल आने लगे हम इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच पर। बीच में इसको 1 से 2 बार हम चला देंगे। जब तक चावल पक ना जाए हमें इसे इसी तरह धीमी आंच पर पकाना है। 5 से 7 मिनट में ये तैयार हो जाते हैं। चावल अच्छे से पक गए हैं, पानी बिल्कुल सूख गया है। गैस को कर देंगे बंद। पैन में डालेंगे देसी घी और उसमें एक आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर हम फ्राई करेंगे। हमें इसे धीमी से मध्यम आंच पर फ्राई करना है। ढककर इसे फ्राई करेंगे। 1 से 2 बार बीच में इसे हम चला देंगे ताकि आलू नीचे लगे नहीं। आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब जो हमने चावल बना के रखे थे वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। हल्के हाथों से चलाते हुए चावलों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आधा कप इसमें हम पानी डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो हमने मूंगफली फ्राई करके रखी थी वो हम इसमें मिलाएंगे।
हरा धनिया डालेंगे। हल्के हाथों से इसे भी मिक्स कर देंगे। अब हमें इसे ढककर तब तक पकाना है जब तक इसका पानी ना सूख जाए। 3 से 4 मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। सामा का पुलाव बिल्कुल तैयार है। इसे ढक कर रख देंगे और हम हलवे की तैयारी करते हैं। सिंघाड़े के आटे का हलवा बनाने के लिए हमने पैन में लिया है 1.25 कप पानी, आधा कप चीनी डालेंगे। हमें पानी को तब तक गर्म करना है जब तक चीनी अच्छे से मिल ना जाए। इसमें उबाल आने लगा है, इलायची पाउडर डालेंगे इसमें। हमें इसकी चाशनी नहीं बनानी है। जैसे ही चीनी घुल जाएगी हम इसे साइड में रख देंगे। पैन में देसी घी गरम करेंगे, उसमें डालेंगे सिंघाड़े का आटा। हमें आटे को घी में अच्छे से भूनना है। जैसे जैसे आटा भूनता जाएगा वो घी छोड़ता जाएगा। हमें आटे को अच्छे से भूनना है जब तक वो सारा घी ना छोड़ दे। आटा अच्छे से भून रहा है, इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। इस तरह से हमें आटे को भूनना है। ये बहुत ही जल्दी भुन जाता है। इसमें अब डालेंगे जो हमने पानी का घोल तैयार करके रखा था चीनी के साथ। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए हमें इसे मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। अब हम इसमें डालेंगे कोई भी अपनी पसंद का ड्राई फ्रूट। हमने किशमिश डाली है, आप कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से हमें इसे भूनना है जब तक ये पैन की साइड्स ना छोड़ दे। हलवा बहुत अच्छे से भून गया है। आइए इसे निकाल लेते हैं कटोरी में। आइए रायता बनाने की तैयारी करते हैं। बाउल में डालेंगे दही। इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा ठंडा दूध और थोड़ा सा ठंडा पानी। सभी चीज़ों को अच्छे से हम विस्कर की सहायता से फेंट लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे चुकंदर का पेस्ट। हमने चुकंदर को काट के बॉईल करके मिक्सी में पीस लिया है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और रायते का कलर भी बहुत ही बढ़िया आता है। दही में इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ती, सेंधा नमक आपके स्वाद के अनुसार, जीरा भुना हुआ और काली मिर्च का पाउडर। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। दही बिल्कुल तैयार है। अब इसमें जाएंगे अनार के दाने। हमारा चुकंदर और अनार का रायता तैयार है। ये बहुत ही स्वाद लगता है खाने में। इसे ठंडा करें फ्रिज में और फिर इसे परोसेंगे। पराठा बनाने के लिए बाउल में लेंगे हम kuttu का आटा। इसमें हम मिलाएंगे कसा हुआ उबला हुआ आलू, काली मिर्च का पाउडर, सेंधा नमक, धनिया पत्ती, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों से मसलते हुए हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे गूंदेंगे। हमें एक सॉफ्ट सा डो बनाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना है इसको। आटा गूंद के बिल्कुल तैयार है। हल्का सा ऑयल लगाकर इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। 15 मिनट हो गए हैं। आइए इसे बेल के इसके छोटे छोटे मिनी पराठा बना लेते हैं। पराठा बनाने के लिए मैंने बटर पेपर का इस्तेमाल किया है। बटर पेपर पे आप अपने पेड़े को रखिए और उसे ऊपर से बटर पेपर से ढककर हल्के हाथ से दबाते हुए आप इसकी शेप बनाएं पराठे की, या इसे बेलें। इससे ये आराम से निकल आएगा और ये बिल्कुल फटेगा भी नहीं। आप चाहें तो क्लिंग फिल्म का भी इस्तेमाल कर सकते हैं बेलने के लिए। इस तरह पेपर के इस्तेमाल करने से पराठा बिल्कुल आसानी से निकल आता है और टूटता भी नहीं है। ये देखिए कितना बढ़िया पराठा बेल के तैयार है। गरम तवे पर अब हम इसे सेक लेते हैं। हल्का सा इस पर देसी घी लगाएंगे और पराठे को उस पर डाल देंगे। हमें इसे दोनों तरफ से मध्यम आंच पर सेकना है। हल्का हल्का घी लगा के हम इसे सेकेंगे। दोनों तरफ से इसे अच्छे से सेक लेना है। ये खाने में बहुत ही स्वाद लगता है। ऊपर से ये एकदम क्रिस्पी और अंदर से ये सॉफ्ट होता है क्योंकि इसमें हमने आलू का इस्तेमाल किया है। दोनों तरफ से पराठा बहुत ही अच्छे से सिक गया है। इसी तरह से हम अपने बाकी भी पराठे बना के तैयार कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया पराठा बना है। नवरात्रा थाली की हमारी सभी चीज़ें बनके तैयार हैं। आइए थाली सर्व करते हैं। आलू की सब्जी, शाही पनीर, सामा का चावल, chakunder ka raita, singhade ka halwa, सलाद, साबूदाना की टिक्की और साथ में कुट्टू का पराठा। तो व्रत की ये स्पेशल थाली इतनी सारी बढ़िया बढ़िया चीज़ों से भरी हुई आपको कैसे लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना। जल्दी ही मिलते हैं एक और बढ़िया सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।